वेलकम दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल इतिहास एक खोज में। आज हम आपको शरीर पर घाव के रहस्य के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। 1224 में ऐसी घटनाएं कई बार देखने को आई जब संत फ्रांसिस के शरीर पर अपने आप ही चोट के निशान उभर आए और वो अपने आप ही बिल्कुल ठीक भी हो गए। ये घटनाएं अक्सर रोमन कैथोलिक चर्च के सदस्यों के साथ घटती है, जिसमें ईसाई ठीक उसी तरह चोट और दर्द सहते हैं जैसा ईसा मसीह ने सहे थे। उनके शरीर पर घाव उभर आते हैं और उनसे खून बहता है। 1224 में सबसे पहले संत फ्रांसिस के साथ ऐसी घटना घटी थी जब वो आध्यात्मिक समाधि में थे, और फिर 1901 में गेमा गलगानी के साथ भी ऐसा हुआ था। गेमा गलगानी के साथ यह घटना हर बृहस्पतिवार को होने लगी और अगले दिन घाव उभर जाते और अगले दिन ठीक भी हो जाता था। सन 1915 में 28 वर्षीय पादरी फोर्गियोन के शरीर पर भी घाव उभरने लगे, जो उसके बाद उन्नीस सौ अड़सठ में उनकी मृत्यु के समय तक लगातार उभरते रहे। उनकी हथेलियों में कील के छेद जैसे घाव हो जाते थे। वो दर्द से तड़पते रहते थे, पर कभी इनकी शिकायत किसी से नहीं करते थे। टेरेसा न्यूमैन नाम का एक गरीब महिला एक असाध्य बीमारी से ग्रसित थी। उसके हाथों और चेहरों पर इसी तरह के घाव चिन्ह उभर आते थे। बीमारी का कारण उनका वजन घट गया, मलमूत्र त्यागना बंद हो गया, यहाँ तक कि उनकी आंतें भी सड़ गई, परंतु फिर भी बीमारी की हालत में 36 वर्ष तक जिंदा रही। अजीब बात है कि जिनके, जिनका ये घाव हुआ वो घाव न ही सड़ा न ही इन्फेक्शन हुआ और अंत में ये घावें प्राकृतिक रूप से ठीक भी हो गई। तो इन घाव का रहस्य क्या है, दुनिया आज तक सुलझा नहीं पाई। तो दोस्तों हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।